Hello friends, welcome to Teachers Empire. आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं डिस्कस करूंगा कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट mcq को जो कि इंपॉर्टेंट होंगे आपके आने वाले प्रवक्ता स्क्रीनिंग के एग्जाम के लिए। आपको प्रवक्ता की वैकेंसी जल्दी ही देखने को मिलेगी, हो सकता है आपको दिसंबर तक या फिर आपको जनवरी तक आपकी प्रवक्ता की वैकेंसी देखने को मिल जाए। और उसके लिए आपका, आपको पता है, चाहे आपका विषय कोई भी हो, पहले आपको प्री एग्जाम से गुजरना पड़ेगा, पहले आपको स्क्रीनिंग का एग्जाम निकलना पड़ेगा, तब जाके आप उसके मेंस एग्जाम तक पहुंचेंगे, अपने सब्जेक्ट वाले एग्जाम तक पहुंचेंगे। तो उसी सीरीज़ में हमारी ये जो mcq सीरीज़ है वो जारी है। अगर आप लोग अपने लाइक के माध्यम से अपनी अटेंडेंस लगाते हैं तो उसी हिसाब से मैं नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बढ़ाऊंगा, मैंने पहले भी कहा था। तो चलिए शुरुआत करता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि किस बल के कारण एक वस्तु दूसरे से चिपकती है। ठीक है, ऑप्शंस आपको दिए गए हैं ससंजक बल, आसंजक बल, पृष्ठ तनाव या उत्प्लावक बल। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसका सही आंसर है आसंजक बल। साथियों मैं आपको एक बात बताऊं, ये पीपीटी जो मैं आपको बता रहा हूं, जिनसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, इनको बनाने में लगभग मेरे दो घंटे खर्च होते हैं। और उसके रिस्पॉन्स में मैं आपसे बस ये चाहता हूं कि आप वीडियो को शेयर कर दें, एक जगह स्टेटस लगा दें, और आपको कहीं ना कहीं आपके प्री एग्जाम में सामान्य अध्ययन का जो सेक्शन है उसमें सामान्य जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो आपकी मेरी इन mcq ही सीरीज़ में से आपको कई सारे क्वेश्चन आपको वहाँ पर एज फॉलो दिखेंगे। ठीक है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप वीडियो को लाइक करें, दूसरे की मेहनत को समझें, चाहे वो मेरा यूट्यूब चैनल हो या, या चाहे किसी और का। जो लोग पढ़ाते हैं यूट्यूब में खुद, उनको इस बात का एहसास होता है तो वो लोग लाइक भी करके जाते हैं। चलिए मैं बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। बाकी आपकी नैतिक जिम्मेदारी क्या है इस बात का एहसास आप लोगों को भी है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, निम्नलिखित में से कौन एक अदिश राशि नहीं है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, पहले तो आपसे कह रहा है कि अदिश, फिर कह रहा है कि राशि नहीं है, वो आपने मुझे बतानी है। ऑप्शन आपको दिया गया है ऊर्जा, कार्य, दाब और संवेग। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है संवेग। एक ध्यान दीजिएगा सदिश राशि होती है। ठीक है, तो उसने पूछा कि अदिश राशि नहीं है। आपको दिख रहा है ऊर्जा, ये एक अदिश राशि है, कार्य भी एक अदिश राशि है, उसके साथ साथ दाब भी एक अदिश राशि है, बस एक संवेग है जो आपका सदिश राशि है, इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा संवेग। अदिश और सदिश राशियाँ आप सामान्य विज्ञान वाले सेक्शन में पढ़ेंगे जो कि आपके सिलेबस में मेंशन है। ठीक है, बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है, किस शासक को शिलादित्य के नाम से जाना जाता था। ये शायद मैं पहले भी इस mcq को ला चुका हूँ, तो आपने इसका सही आंसर मुझे बताना है। ये मैंने आपके हिस्ट्री वाले सेक्शन से ये, ये क्वेश्चंस लिए हैं। आपको भरोसा करना होगा कि जो भी TEACHER'S EMPIRE करा रहा है वो सिलेबस को सामने रख, सामने रख के ही करा रहे हैं। ठीक है, तो सिंह विष्णु, विजयालय, राज्यवर्धन या हर्षवर्धन, तो किस शासक को हम लोग शिलादित्य के नाम से जानते हैं? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी हर्षवर्धन इसका सही आंसर होगा। ठीक है, बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपके सामने, गजनी साम्राज्य की स्थापना किसने करी? ध्यान दीजिएगा, गजनी साम्राज्य की स्थापना आपसे पूछ रहा है। ठीक है, हिस्ट्री के कुछ mcq ऐसे हैं जहाँ पे आप थोड़ी सी भूल में, थोड़ी सी अपनी स्मार्टनेस के चक्कर में आप लोग एक नंबर मिस कर जाते हैं। तो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं क्वेश्चन के, गजनी साम्राज्य की स्थापना किसने करी? महमूद गजनी ने करी, अलप्तगीन ने करी या राणा सांगा ने करी या इब्राहिम लोदी ने करी? इसका जो सही आंसर है, जिसने लूसेंट की बुक थोड़ा सा डीप स्टडी करी होगी तो उसको पता होगा। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर है अलप्तगीन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बात को ध्यान ध्यान दीजिएगा, ये आपको पूछा जा सकता है एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, किस परमार शासक ने पराजित गोरखाओं को पच्चीस हज़ार रुपये देने का वचन दिया था? ये क्वेश्चन साथियों मैंने खुद से फॉर्म किए हैं आपकी परीक्षा वाणी को उठा के, तो आप थोड़ा बहुत मेहनत को समझेंगे और थोड़ा बहुत अपनी जो नैतिक जिम्मेदारी है उसको समझेंगे और आप कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताएंगे जो भी मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, ताकि एक एक्टिव पार्टिसिपेशन हम दोनों का बना रहे। ठीक है, इतनी रात को वीडियो डालने का कुछ अपने भी काम होते हैं, उस वजह से मैं लेट हो जाता हूँ। तो ये क्वेश्चन का आंसर आपने देना है। अगर परीक्षा वाणी पढ़ी हो तो आप ज़रूर इसका आंसर देंगे कि किस परमार शासक ने पराजित गोरखाओं को पच्चीस हज़ार रुपये देने का वचन दिया था। ऑप्शंस आपको हैं फतेह शाह ने, प्रद्युमन शाह ने या पृथ्वीपति शाह ने या महिपत शाह ने। इसका जो सही आंसर है साथियों प्रद्युमन शाह इसका सही आंसर है। इसी तरीके की अगर आपको उत्तराखंड पढ़नी है, उत्तराखंड की एक प्रॉपर सीरीज सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारे ऑनलाइन कोर्स में चलाई जा रही है। आपको ये जो नंबर दिख रहा है स्क्रीन पे seven nine zero double six three six eight five six, आप इस पर कॉल या मैसेज के माध्यम से आप ऑनलाइन जो बैच चल रहा है उसकी जानकारी ले सकते हैं, जो कि पच्चीस अक्टूबर से आपका स्टार्ट होगा। कब से स्टार्ट होगा? पच्चीस अक्टूबर से। मुश्किल से अब एक हफ्ता बचा है, तो जिसने भी लेना है वो इस बैच को ले सकता है। मात्र दो हज़ार रुपये इसकी फ़ीस रखी गई है। पूरे स्क्रीनिंग के सिलेबस की आपकी फ़ीस है दो हज़ार रुपये मात्र। तो आप इस नंबर पर फ़ोन करके आप प्रवक्ता बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको पीडीएफ के थ्रू पढ़ाया जाएगा। वो पीडीएफ पेज की भी हो सकती है और आपको ऐसी स्लाइड बना के भी पढ़ाया जा सकता है। ठीक है, बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है, किस परमार शासक ने फतेहपुर नगर बसाया था? तो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं बलभद्र शाह ने, फतेह शाह ने, कनकपाल ने या जयपाल ने। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन उतना आसान होता नहीं है जितना आपको दिखता है। तो किस परमार शासक ने फतेहपुर नगर बसाया था? इसका जो सही आंसर है option number B Fateh Shah वो परमार शासक था जिसने फतेहपुर नगर बसाया था। ठीक है, ये हैं प्रवक्ता बैच ऑनलाइन जो ज्वाइन करना जो चाहते हैं उसके लिए नंबर स्क्रीन पे दिया गया है। व्हाट्सएप के माध्यम से आप सारी जानकारी ले सकते हैं या आप कॉल कर सकते हैं सुबह दस बजे के बाद। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है, उत्तर भारत के किस मंदिर का शिखर द्रविड़ शैली में बना है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मल्टीपल टाइम मल्टीपल एग्जाम में पूछा जा चुका है कि उत्तर भारत के किस मंदिर का शिखर द्रविड़ शैली में बना है। जगन्नाथ मंदिर, कोणार्क मंदिर, तेली का मंदिर या दशावतार मंदिर। ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो उत्तर भारत के जो मंदिर होते हैं वो द्रविड़ शैली में नहीं बने होते हैं, वो सारे आपको पता है कि पिरामिड शैली में बने होते हैं उत्तर भारत के मंदिर। लेकिन एक मंदिर उत्तर भारत में ऐसा है जो कि द्रविड़ शैली में बना हुआ है। ठीक है, तो द्रविड़ शैली में जो उत्तर भारत का मंदिर बना है इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी तेली का मंदिर, जो कि आपका ग्वालियर में स्थित है। कहाँ स्थित है? ग्वालियर में। ठीक है, उम्मीद है आप इसको याद रखेंगे। तो उत्तर भारत के मंदिर जो कि आपको पता है कि पिरामिड शैली में बनते हैं, और लेकिन जो दक्षिण भारत के मंदिर हैं उनकी खासियत यह है कि दक्षिण भारत में आपको द्रविड़ शैली में बने हुए मंदिर दिखाई देंगे। अगर आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो तब आपको इस बात की जानकारी होगी, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, अगर लेवल सही लग रहा है, थोड़ा बहुत अगर आपको मेहनत लग रही है तो वीडियो को आप लाइक जरूर करेंगे। कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि जो ये आपका तेली का मंदिर है वो कौन से राज्य में स्थित है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आपने मुझे बताना है। इसके साथ साथ आपका जो कोणार्क मंदिर है उसकी वो बनाया किसने था वो आप मुझे बताएंगे, और दशावतार मंदिर किसने बनाया था वो भी आप मुझे बताएंगे, ठीक है। बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर एट्थ की ओर। क्वेश्चन नंबर एट्थ आपके सामने है, कौन सी गुफा त्रिमूर्ति के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं अजंता, एलोरा, नासिक या एलिफेंटा। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, लेकिन आपको गलत हो सकता है अगर आपको क्लियर कट जानकारी नहीं है। अजंता एलोरा की गुफाएं कहाँ हैं, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। ज़्यादातर लोगों को शायद इसका आंसर पता होगा, लेकिन आपसे पूछा गया है कि किस गुफा के अंदर त्रिमूर्ति का मंदिर या त्रिमूर्ति देखने को आपको मिलती है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी एलिफेंटा, इसका सही आंसर होगा, ठीक है। बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, मैग्मा जमकर तस्करी नुमा आकार ग्रहण कर लेता है तो उसे हम क्या कहते हैं, ठीक है। ये भी आपके लूसेंट पेन से मैंने क्वेश्चन फॉर्म किया है। तो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं सिल, फैकोलिथ, लेपोलिथ या बैकोलिथ। इसका जो सही आंसर है साथियों, इसका सही आंसर है लेपोलिथ, ठीक है। मैग्मा जब जमकर हमारा तस्करी नुमा आकार ग्रहण कर लेता है तो हम उसे कहते हैं क्या, लेपोलिथ, ठीक है। अब बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर टेंथ की ओर। मुझे इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा है, ठीक है, तो आप इसको देखेंगे। नेक्स्ट आता है question number ten. Question number ten है आपके सामने, विश्व की सबसे सक्रिय ज्वालामुखी का नाम क्या है? आप अगर अपने प्रवक्ता के सिलेबस को उठा के देखेंगे तो आपका वहाँ पर साफ साफ मेंशन है। एक तो आपसे भारत के भूगोल से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दूसरा आपसे विश्व का भूगोल वाले सेक्शन से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसका मतलब ये नहीं कि आपने सारे महाद्वीप रट देने हैं और सारे देशों के नाम रट देने हैं, ऐसा आपने बिल्कुल भी नहीं करना। जो फेमस फेमस चीज़ें हैं, जैसे किस महाद्वीप में सबसे अधिक जल मिलता है, किस महाद्वीप में सबसे अधिक लवण मिलता है, इस तरीके के जो, जो क्वेश्चन होते हैं वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। किस महाद्वीप में सबसे जो फेमस ज्वालामुखी है, कहाँ पे आपका सूर्य सबसे पहले उसकी किरण पड़ती है, तो ये जब बेसिक चीज़ें आपको पता होंगी तो यही विश्व के भूगोल में पढ़नी है। मैं फिर से कह रहा हूँ, सामान्य अध्ययन आपके पेपर का नाम है, तो आपको सामान्य चीज़ें पता होनी चाहिए। और सामान्य चीज़ें कैसी होती हैं जिनमें कुछ ना कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, ठीक है, जो रिपीटेडली आपके एग्जाम से पूछे जा रहे हैं उन क्वेश्चंस को आपने पढ़ना है। तो विश्व के सबसे सक्रिय ज्वालामुखी का नाम आपने मुझे बताना है। ऑप्शंस आपको दिए गया है फ्यूजियामा, किलायू, किलिमंजारो या पपोपा। तो वैसे इसका नाम पोपा है, पपोपा नहीं है, तो पोपा इस ज्वालामुखी का नाम है। तो इसका आंसर आपने मुझे बताना है कि विश्व की सबसे सक्रिय ज्वालामुखी का नाम क्या है। इसका जो सही आंसर है साथियों ऑप्शन नंबर बी यानी किलायू इसका सही आंसर होगा। और जो ये सक्रिय ज्वालामुखी है ये है कहाँ, यूएसए में है, ठीक है, कहाँ है, यूएसए में है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही होगी। अपनी आप अटेंडेंस जरूर लगाएंगे, ठीक है। आप जब भी चाहे सुबह आप इस वीडियो को देखें और जैसे भी आप तक लिंक पहुँचाए, आपका ये कर्तव्य है कि आप इसको सब्सक्राइब करिए चैनल को, ताकि आपको ऐसी प्रैक्टिस सेट और देखने को मिलें, ठीक है। Thanks for watching this video, thanks teacher Empire.